दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा, What's Up Auto Downloading Close कैसे करें अगर आपके landlord में वाटसआप पर photo वीडियो उपने आप डाउनलोड हो रहा है और आप चाहते हैं वो अपने आप डाउनलोड ना हो तो आप इस वीडियो को लाश्ट तर ढख्यान से देखिए इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कैसे आप WhatsApp पर Auto Downloading को Close कर सकते हैं या फिर बंद कर सकते हैं सबसे पहले इसके लिए आपको यहाँ पर WhatsApp एप में जाना होगा WhatsApp एप में आने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा जैसी आप यहाँ पर सेटिंग पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है आपके सामने यहाँ पर WhatsApp की तमाम सेटिंग आ जाती है अब यहाँ पर ऐसे में हमें यह पता करना है WhatsApp का जो ओटो डाउनलोडिंग है उसे क्लोज करने के लिए हमें कौनसी सेटिंग को ओपन करना है जैसे के यहाँ पर कई सारी सेटिंग दी गई है जैसे के अकाउंट, प्रैविसी, चैट, नोटिफिकेशन, स्टोरेज, स्टोरेज, स्टोरेज एंड डाटा, एक लेंगविज, हैल्प, इन्वाइट, एफ्रेंड, अब यहाँ पर हमें सेम उसी सेटिंग में जाना है आपको यहाँ पर सबसे उपर मैनिज स्टोरेज का फीचर मिल जाएगा और यहाँ पर नेट्वर्क यूसेज और नीचे यहाँ पर आपको मीडिया ओटो डाउनलोडिंग का फीचर मिल जाएगा यहां से आप ओटो डाउनलोडिंग को बंद कर सकते हैं लेकिन ओटो डाउनलोडिंग भी यहां पर तीन तरह के हैं जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं विन यूसिंग मुबाइल डाटा अगर आप अपने मुबाइल के डाटा से ओटो डाउनलोडिंग बंद करना चाहते हैं तो यह सैटिंग दी गई है और अगर आप वाइफाई के डाटा से ओटो डाउनलोडिंग क्लोज करना चाहते हैं तो यहां से आप उसे कर सकते हैं और अगर आप रोमिंग में ओटो फोटू भेजlor आपो आप तो आप इस टिक को अन्म टिक कर दिजे अब यहाँ पर आपको कोई फोटू भेजता है तो वह आप तो नहीं होगा अप अपने आप डाउंलोड χोगा कोई कתषाई औ अब यहाँ पर जो हमारी setting हुई है ये थी mobile data के बारे में इसी तरह गर आप चाते हैं वाइफाई से आपका जो auto downloading है वो बंद हो जाए तो आपको यहाँ पर touch करने के बाद यहाँ पर इन चारो option पर untick कर देना है ऐसे में वाइफाई के data से photo, audio, video या फिर document auto download नहीं होगा अब आपको यहाँ पर okay पर click करना है अब ऐसे में जब आपका mobile data use होगा तब automatically download नहीं होगा जब आपका वाइफाई का data use होगा तब automatically download नहीं होगा लेकिन जब roaming में होगा तो इसकी आपको अलग से setting करनी पड़ेगी उसके लिए आपको यहाँ पर win roaming पर touch करने के बाद यहाँ प अगर कोई भी हमें फोटू या फिर वीडियो भेजता है तो वो automatically download होने के बाद हमारी gallery में सो नहीं होगा जब हम उसे खुद download करेंगे तभी वो download होगा उमीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को जल दी से like कर अपने सबी दोस्तों में सेर कर दीजिए और हमारे चैनल टेकनिकल दिल साथ को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के आइकन को दबा दीजिए हमारी यह वीडियो देखने के लिए आपका तह दिल से सुक्रिया